Hey guys welcome to Abhinia auto vlogs. मेरा नाम है अभिषेक। कैसे हैं आप सब लोग आज? Kia मोटर्स की अगर हम बात करें तो अब तक तीन प्रोडक्ट्स अपने वो लॉन्च कर चुके हैं, जिसमें से कि दो प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रहे हैं, सेल्टॉस एंड सोनेट। वहीं अब Kia मोटर्स प्लान कर रहा है एक न्यू MPV को लॉन्च करने के लिए, जो कि इंडिया में फर्स्ट टाइम spied हो गई है। साथ ही Kia मोटर्स एम कर रहा है कि इस MPV के पचास हज़ार यूनिट्स इंडिया में सेल आउट कर पाए और साथ ही twenty six thousand units export कर पाए हर साल। सो गाइस, आज इस वीडियो के अंदर हम लोग इन डिटेल बात करने वाले हैं इस MPV के बारे में। सो अगर आपने चैनल को अभी तक SBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को अभी SBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर आपको कार से रिलेटेड न्यू अपडेट्स मिलते रहते हैं। ये जो आप स्पाई शॉट्स देख रहे हैं, इनका क्रेडिट जाता है ऑटोमोबाइल एंथुसियास्ट मिस्टर परसाना। ये MPV रहने वाली है fourth product from the Kia Motors after Seltos, Carnival and Sonet, और इसका कोड नेम अभी जो सामने आ रहा है वो है KY MPV, और इसको एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2022 के मिड में इसको लॉन्च किया जाए। वहीं अगर बात करें इसकी लेंथ की तो 4.5 मीटर इसकी लेंथ होगी और मारुति सुजुकी Ertiga और टोयोटा इनोवा क्रिस्टा के इन बिटवीन इसको ऑफर किया जाएगा। महिंद्रा मराज़ो से इसका डायरेक्टली कंपटीशन रहने वाला है। वहीं अगर आप इसके स्पाई शॉट्स देखेंगे तो क्लियर हो जाता है कि इसके अंदर फीचर की जाएंगी थ्री रो सीटिंग, जिसके अंदर ऑफर किया जाएगा सिक्स और seven seat layout configuration. Kia Motors aim कर रहा है कि पचास हज़ार यूनिट इस MPV के इंडियन मार्केट में हर साल सेल की जाए और छब्बीस हज़ार यूनिट एक्सपोर्ट की जाए। हालांकि ये जो MPV होगी ये लोकली असेंबल की जाएगी एट अनंतपुर फैसिलिटी इंडिया के अंदर, जहाँ पर जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो तीन लाख यूनिट की है। वहीं अगर बात करें इसके डिज़ाइन की तो थोड़ा सा जल्दी होगा इसका एक्यूरेट अजम्पशन लगाना इसके ओवरऑल डिज़ाइन के बारे में, क्योंकि अभी तक ये विदाउट कैमोफ्लेज spied नहीं हुई है। जितनी बार भी spied हुई है ये हैवी कैमोफ्लेज के अंदर हुई है, बट स्टिल इसके जो आउटलुक है उसके बारे में थोड़ा सा जो अजम्पशन है वो हम ज़रूर लगा सकते हैं, जैसे कि इसके अंदर आने वाली LED headlights, LED tail lights और जो साइड बॉडी होगी वो थोड़े से स्लीक डिज़ाइन के अंदर होगी और क्रोम का वर्क इसके आउटसाइड बॉडी में काफ़ी ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। वहीं अगर इसके ENGINE ऑप्शंस की बात करें तो इसके अंदर हो सकते हैं दो ENGINE जो कि सेल्टॉस से इसके अंदर बोरो किए जाएंगे, 1.5 litre natural aspirated petrol engine and 1.5 litre diesel engine. और हो सकता है कि 2.0 लीटर का पेट्रोल ENGINE जो कि ट्यूक्सॉन और एलेंट्रा के अंदर आता है वो भी इसके अंदर ऑफर किया जाए, जो कि अभी अपकमिंग अल्काज़र के अंदर भी ऑफर किया जा रहा है। वही अगर बात करें इसकी launch date की तो इसको लॉन्च किया जाएगा मिड 2022 में, और अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो 10 से 15 लाख रुपए इसका एक्स शोरूम price रहने वाला है। सो गाइस, ये था मेरी तरफ से एक update about all new Kia MPV जिसका नाम है KY MPV, जो कि अभी कोड नेम सामने आया है। सो गाइस, अगर आपको ये अपडेट पसंद आया तो LIKE करें, SHARE करें और चैनल को ज़रूर SBSCRIBE करें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then take care, be safe and bye bye.